नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा 2017 टू rupees OMS coin के बारे में। काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स हैं मेरे जो OMS coins की जानकारी चाहते हैं, उनको पसंद है OMS coin की जानकारी। OMS of metal strike यानी मिंट को जिस मेटल में सिक्का बनाना था उस मेटल में जो सर्कुलेशन में आए हैं उस मेटल में सिक्का ना बनकर दूसरे मेटल में जब कॉइन बन जाता है उसको OMS कहा जाता है। दूसरे मेटल में सिक्के की स्ट्राइक हो जाए। स्क्रीन पर जो टू रुपी का कॉइन आप देख रहे हैं, इस तरह के कॉइन जो बनाए गए थे ये बनाए गए थे स्टेनलेस स्टील में। और इस तरह के कॉइन जो है ये बनाए गए थे 2011 से लेकर 2019 तक। टू रुपये का ये 2017 का जो कॉइन देख रहे हैं आप, ये चार अलग अलग मिनटों बनाया गया था, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। लेकिन इसी टू रुपीज़ के OMS coin के बारे में आपसे बात करूंगा। स्क्रीन पर जो कॉइन आप देख रहे हैं ये स्टेनलेस स्टील के मेटल का कॉइन नहीं है। OMS coin का मतलब ये होता है ऑफ मेटल स्ट्राइक, यानी अलग मेटल में सिक्के की स्ट्राइक होना, सिक्के का बनना। दोनों सिक्कों में डिफरेंस समझने की कोशिश करें। एक तरफ ये टू रुपी का कॉइन देखें जो स्टेनलेस स्टील में है, और दूसरी तरफ ये टू रुपी का कॉइन देखें जो कि ब्रास की धातु में बनाया गया है। दोनों सिक्कों में आपको फर्क दिख जाएगा। स्टेनलेस स्टील के और ब्रास के कॉइन में आपको फर्क दिखेगा। ये ब्रास के कॉइन इस तरह के हैं जैसे पाँच रुपए के कॉइन आपने देखे होंगे निकल ब्रास के, उसी तरह का ये कॉइन है। मिंट की तरफ से अलग अलग मेटल में सिक्के की पहले ट्रायल किया जाता है, स्ट्राइक की जाती है, फिर बाद में डिसाइड किया जाता है, डिसीजन लिया जाता है कि अभी कौन सा सिक्का सर्कुलेशन में यूज़ करना है। तो ये कॉइन भी उन्हीं में से है। ये कॉइन आम चलन में तो देखने को नहीं मिले थे इस तरह के टू रुपये के ब्रास के, स्टेनलेस स्टील के यूज़ कर रहे हैं हम टू रुपये के कॉइन। तो कलकत्ता मिंट की तरफ से ये ऑफ मेटल स्ट्राइक कॉइन देखने को मिलता है। ऐसे कॉइन की अगर कीमत की बात करें तो हमेशा OMS coin की कीमत ज़्यादा होती है क्योंकि क्वांटिटी कम होती है। कुछ OMS coin है जो सर्कुलेशन में आ जाते हैं, कुछ कॉइन होते हैं जो सर्कुलेशन में नहीं आते हैं। हो सकता है ये कॉइन आपके पास भी अवेलेबल हो या मिल जाए आपको, इसलिए मैंने इस कॉइन की जानकारी देना जरूरी समझा। ऐसे कॉइन बहुत सारे कलेक्टर्स हैं जिनके पास इस तरह के OMS coin देखने को मिल जाते हैं। मेरे एक सब्सक्राइबर भी हैं जो सिर्फ OMS coin का ही कलेक्शन करते हैं। किसी दिन एक वीडियो क्लिप उनसे मंगाकर मैं आपको दिखाऊंगा भी किस किस तरह के उनके पास OMS coin के कलेक्शन अवेलेबल है। इस ब्रास के कॉइन की अगर बात करें 2017 टू रूपी, इस कॉइन के वजन की बात करें तो 5.95 gram Calcutta mint off metal strike का ये कॉइन है। कीमत की बात करें तो ग्यारह हजार रुपये की कीमत में ये सिक्का बिक चुका है।
तो वैल्यूएबल सिक्का है, एक ऑक्शन में ग्यारह हज़ार की कीमत में बिका है। तो आप भी ये देखें, आपको ये ध्यान रखना होता है कि सर्कुलेशन में जो कॉइन यूज़ कर रहे हैं हम, लेकिन अगर कुछ अलग दिखता हुआ सिक्का आपके पास है तो उस सिक्के को आप हमेशा किसी कॉइन एक्सपर्ट से, किसी कलेक्टर से चेक कराएं, क्योंकि जो अलग दिखता हुआ सिक्का है, आपको लगता है कि ऐसा सिक्का हमने कभी सर्कुलेशन में यूज़ नहीं किया है या ऐसा सिक्का हमने कभी नहीं देखा है, तो ऐसे कॉइन्स को आप अलग अपने पास रखें। समय समय पर एग्जीबिशन होती रहती है या आपका कोई जानकार कलेक्टर्स हो, उनको सिक्के को चेक कराएं, तो वो बेहतर आपको जानकारी दे पाएंगे क्या वास्तव में ये कॉइन OMS है, ऑफ मैटर स्ट्राइक है, या ये नॉर्मल कॉइन है जो आम चलन में यूज़ कर रहे हैं। अगर OMS है तो कीमत ज़्यादा होती है, ऐसे सिक्के अपने पास रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होता है, कलेक्शन आपका और अच्छा होगा इससे। तो ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा, और क्या आपके पास भी इस तरह के कॉइन है या नहीं है ये भी बताइएगा। 2017 का टू रुपये का क्या आपके पास ये ब्रास OMS coin available है या नहीं है ये भी मुझे आप नीचे कमेंट करके जरूर बताना। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाकर ऑल सेलेक्ट कर लें, आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। आज के इस वीडियो को दोस्तों मैं खत्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।